हेलो एब्रीवान नमस्टे मैं हूँ रजना और स्वाधत है सभी का मेरे चैनल रजना लोगबुक में आज मैं फिर से लाई हूँ नया वीडियो जो कि होम डेकोर से रिलेडेड है जो मेरे चैनल पर नया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन दब आज मैं आपके साथ उसी का वीडियो सेर कर रही हूँ मैं इसे ओन नहीं देख रही थी तो यह बहुत महंगा मिल रहा था फिर मुझे लगा कि इसे रिक्रेट करते हैं और क्यों नहीं से घर में ट्राइब करके देखते हैं तो यह बनने के बाद कुछ इस तरह से आया है ज की लिए आपको चाहिए पथे वहाल जो काड़स पॉर्ट होता है और उसी से मेंने इसके पैटल्स काटे हैं और इसके उपर का वर जो एक लेयर पर का जो लेयर रहता है उसको रिमूब करने के लिए पहले उसको गईला करना पढ़ता है जब आप उसको पानीसे गाह करें तो यह अंदर वाला ही चाहिए मुझे तो मैंने इसको पहले ड्रो किया था फिर कट किया और फिर गीला करके इसका सारा मेरी बूब कर दो इसको बनाने का दो रीजन था मेरे पास क्योंकि मेरे हस्बंट की जोब ऐसी है जो जिसमें हम दो तीन साल में धर धर पोस्टिंग होत तो इसमें मैंने ज्यादा खर्च नहीं किया है इसको हम भटा के दूसरा भी बना सकते हैं और जो हम खरीद लेते हैं एक बार फिर उसे तो हमें रखना ही पड़ता है तो इसलिए मैंने इसे घर में बनाया अगर आप लोग को इसमें अच्छा लगे तो आप भी ट्राई कर है जिनका मेरी तरह हहीं हमें सा पोश्टिंग होते रहती है तो एसे बनाये वह रहता तो तो ऐसे हाथों से बनाया गवा रहा था तो बुरा नहीं लगता क्योंकि उसे छोड़ भी सकते हैं इन पतियों को रियल दीखने के लिए इन पर ग्लू से मैंने लाइन बनाये हैं और ग्रीन कलर से सभी को कलर कर लिया है कुछ पतिया लंबी और कुछ छोटी है बėं दो कातार टब का व् से गुछ यान का वर भी तो बटतानी उ ziehen रें तो कंछ चीड़िसे वो की डिया खावका है चुछ लंग Qua वहा है बनाया है कि अ कि अब कि अब आप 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 कि अब ते ने इसी तरह से बेख फ्लावर के बीच में जो राउंड लगाना था फ्लावर मुशे ओए चीच फी miesz men is pretty propio block कि और एसे ही गोर्डन कलर पर करती हूँ मिरे पास नहीं पता नहीं नाइट टो मैं सिलवर काड़ था और आपको बता दो कि अगर आपके पास गोल्डेन का भी डास्ट वो तो आप सेम इसी तरह से से इसी तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं पहले ग्लू डालिए और उसके बाद जो डश्ट है उसको मिक्स करें और अप्लाई करिए इसको मिक्स करने के बाद यह थोड़ा कि इन सभी को कलर करने के बाद में रख दे थी ने असेंबल करने के लिए और यह कलर करने के बाद सारे जब ड्राई हो गया तो कुछी इस तरह से दीख रहा था फ्लावर बनाने के लिए सभी जो पैटन से उसके बीच में दो इंच के कट में लगाई थी और ग्लू से ही आपके पास फेवी बॉंड है तो आप उससे भी लगा सकते हैं और यह मुझे बीच में जो फ्लावर लगता है राउंड वला वह मैं बना रही हूं दो मेरे पास इसको छूट गया था मैं नहीं बना पाई थी तो सुबह मैंने इसको जब सभी को असेंबल करना को इस टैंग मैं बनाई और सभी पैटन्स को ऐसे दो कट करके और बीच में ऐसे ग्लू लगा के और आपास मैंसेशीपका दीजिए फिर आप इसेंबल कर रही है असे रहता है लाइक ये भीना मत चाहिएगा और इसी तरह कि मैं वीडियो हमेशा लाते रहते हैं जो घर से ही समान से बना हुआ रहता है और बहुत सारे वीडियो है जो डला हुआ है तो आप लोग चेक कर सकते हैं मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगे आप लोग चेक कर करेगा और अपने फैमली मेंबर को सेर जरू करिएगा क्योंकि जो भी वीडियो रहता है वह अच्छा रहता और काम कहीं रहता है जितना भी मैंने बनाए है वह सभी आप लोग को जरूर पसंद आएगा और जो गलती हो गई होगी उसके लिए सौरी इसके पीच में लगा ह चोटा वाला जो फूल है उसके बीच में भी आपको कट करना पड़ेगा और इसको भी आपस में चिपकात दीए थोड़ा सा आगे पीछे करके तक ये फूल का से वह ले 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 और फिर वह उसमें लगे तो वह जाना अच्छा लगता है कि फ्लावर लगाने के बाद नहीं ये सुना से लग रहा था तो मैं इस पर गुलू से लाइन बना दी ऊपर में और इसके ऊपर मैं इस पर ग्लीटर पाउलर जो रेड कलर खाथा वह मैं इस पर डाली तो ये अच्छा लग रहा था देगिए आप चाहे तो इसको भी एसकीप कर सकते हैं या फिर आप कोई और कोई अधर कर जो आप चाहें तो डाल सकते हैं इस पर ब्लू कलर भी अच्छा लेगे लगेगा और वोल्डेन तो है ही कोई और भी तरह आप डाल सकते हैं और सारा कुछ इस तरह से रखने के बाद यह लग रहा था वैसे तो मैं इसमें सारा आप लोग को बता दिए हूं कि और इसके पीछे थोड़ा सा थीक कार्डबोर डालिएगा ताकि यह हैंग करने में अच्छा हो और इक सी और बता दू कि इसको हैंग करने के लिए आप हुक भी ले सकते हैं बट मैं मेरे पास में लोही का मैं पतली वाली वायर रखती हूं मैं उसी से सभी को जो भी बनाते उसको हेंग कर देती हुई इसी रहता है